लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और रेल आइकुन को प्रेस करें रायडूजी आगे क्या बेटा आने का समय हो गया है इतनी जल्दवाजी क्यों कर रहा है मौर्थ में तो अभी समय है और उस महान इंसान को देखने के शुब मौर्थ के लिए जल्दवाजी कर रहा हूँ इस गाव में कदम रखने पर ही उनकी अच्छाई के बारे में महांता वो और से देखना चाहूँ हूँगा कैं माली नमस्ते नमस्ते माली नमस्ते नमस्ते को शांता का नंफ जब यर्णा करें ईच्वाधार अले डुकस अले गश्क लग कान थिद harm मेवर्ण नमस्तंसक्स अधिन अधर आश हां से हमें नमस्ते मत कीजिए बस आशिरवाद दीजिए देरगाई शुमान भाव है ओम सर्वमंगल मांगल एश्वे सर्वार्द साधिके शरन्ने त्रम्ब के गवरी नारायनी नमोस्तुते सौ साज्य प्राप्ति हो सदा सुखेरा सुचाइए स्क्रिपा करके आप आशिरवाद मत दीजिए आपके बच्चे नहीं हैं आप बांज हैं ऐसे में आपका पुत्र प्राप्ति का आशिरवाद देना ठीक नहीं लगता ना बहन जी माँ दिमाग खराब है क्या ये किस तरह की बाते कर रही हैं आप आज साहाब और मेम साहब यहां के भगवान है इनके बारे में आप ऐसा कैसे बोल सकती है हमें आशिरवाद दीजी माँ अंधेरे में क्यों वैठी हो जानकी एई उन्होंने जो कहा उससे दुखी हो क्या उन्होंने जो कहा वो बिल्कुल सच है कोई भी माँ अपनी बेटी का भला ही चाहेगी मुझे बांच कहा इस बात का दुख नहीं है मैं आपको वारिस नहीं दे पा रही हूँ इसका दुख है मेरे कारण आपका वंश आगे नहीं बढ़ पा रहा है इससे दुख्यों इसलिए इसलिए आप दूसरी दूसरी शादी कर लीची जानकी तुम बहुत गलत सोच रही हो तुमने कहीं और जन्म लिया फिर अपने घर वालों को छोड़के मंगल सुतर के साथ इस घर में कदम रखा उस मंगल सुतर को छिनने का हख भगवान के पास भी नहीं है बच्चे बच्चों के लिए मन को मार कर अगर दूसरी शादी कर भी लो तो मैं इंसान के तор मर जाओंगे माफ कर दीजिए प्रसे मैं ऐसी बात कभीनी करूंगी आप ऐसा मत भोली पर दिए अभी आ गाश्या इनीर करूंगी तुमसे मिलने शा prospects Is कø नमस्ते है नमस्ते बैठिये नहीं ठीक है मैं आपसे एक छूटी सी बात कहने आया हूँ बोलिए पूरे गाउं को खुद के बच्चों की तरह खयाल रखने वाले आपके उस भगवान ने बच्चा नहीं दिया मतलब विश्वास नहीं हुआ तो राघव से कहके मैंने आपकी कुंडली मंगवा के देखी शाधी के कुछ सालों तक कुंडली में दोश होने के कारण संतान प्राप्ति में देरी हुई है दोश का हल निकलवाएंगे तो आपको संतान की प्राप्ति अवश्य होज़ी बहुत शुब समाचार आपने सुनाया पंडिची इस शुब समाचार के साथ एक छोटा सा बुरा समाचार भी है और वो क्या है बच्चे जब छोटे ही रहेंगे तब आप दोनों की मित्ति हो जाएगी ऐसा कुंडली में लिखा है बस इतनी सी बात है हमें कुछ भी हो जाए करेंषल नहीं परवा नहीं मेरी जान की माँ बन जाएगी न बस काफी है उससे कोई बांज कहके कर दो कर दो कर दो हुआ है बहुत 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 देखिये पापा पापा पक्री का बच्चा अब अरे बेड़े रुको देखता हूं अरे बच्चों समझ के समझ के यह को सड़क कैसे नहीं बार करो हाँ हाँ बचा विया इसे कितना प्यारा है ना पापा अरे यह क्या हुआ मैटा अच्चों मैटा यह क्या हो गया यह सब क्या हो गया मेरी कुछ में समझ में नहीं आ रहा रहा रो मत बीटी जब तुम इस दुम्हां में आओगी तो हम बच्पान के पास जाएंगे इसी मनत मांगी थे यह बापा वो मनत पूरी करने वाले हम बच्पान के पास जा रहे हैं अपनी बहन का ठीप से खेल रखना तुम्हारे जैसे भाई बहन इस दुनिया में कहीं नहीं तुम दुनों एक दूसरे का खेल रखना और बेटा बेटी आँगे खोलो अरे आँगे खोलो बेपाँ बेटा पापा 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 के गोलो ना मारी लवा लवाता है मारी कर् 흡ング 묵ित Solar पसंद ना भाया शुम्रा जी के खेत मुझा कर मेंदी का पत्ता ला रहे थी तो पैर में कटर चुप गया अरे रे कां है बताओ कि ओहो फून आ रहा है तुम फिर कभी मेंदी के लिए बाहर मत जाना तो फिर आप गर मेंदी का पौधा लगाओ कि अब कि अब पर बुप पर तुम्हारा जनन दिन है ना और जनन दिन पर मेहंदी लगाई जाती है तुम्हारा जनम दिन ही हमारे घर का सबसे बड़ा त्योहार है इसलिए मेंदी लगा रहा हूँ तो फिर हर जनम दिन पर आप मुझे मेंदी लगाना ठीक है जरूर लगाऊंगा लक्ष्मी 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 सुभु चाचा लक्ष्मी को देखा आगा नहीं देखा सिधा चाची लक्ष्मी को देखा नहीं देखा सुनो चाचा लक्ष्मी मिल नहीं रही मिल नहीं रहे खहाँ चली रही हाँ देखो तो जनम दिन है इसलिए तो मुझे टेंचेन हो रही तो शैटान मेरे साथ मजाग कर रही है अब कुझे बताता ओँ रोक लक्ष्मी का सिर्ट जनम दिन ही नहीं राखी का त्योहार भी है मतलब भाई और बहन का त्योहार है अब भाया की रक्षा के लिए तुम राकी बनुख जो बात है वो बताना चाहिए जी आपकी बहन देवी है जी ऐसी देवी हमारे गाउं में पैदा हुई ये हमारी खुश्नसी भी है तारीव छोड़के मुद्दे पे आजाओ भाई बताता हूं जी कल मैं अपने मज़दूरों से काम करवा रहा था जी तभी क्या हुआ की अरे सुनो काम होने के बाद खेदों में जाकर कवों को भगाने वाला पुतला लगाए ठीक है दीदी मेरी बेड़ी से धुआ नहीं आ रहा मुझे अच्छे से देख ऐसे रखके ऐसे फूँख जलाया तो यहां भूँआ वहां से क्यों आ रहा है अरे कौन है वहां भगो भगो रघू… अरे रघू देखो कोई आख लगा के भाग रहा है पकड उसे कौन है कौन है क्यों है किस provided हाग लगा से अे रूगा गाले को अश्यागी आजाए अश्याए पर फिल तो फिर तुमारा क्या हुआ कल श्याम को हुआ ये कि जाओ जाओ जल्दी होजा चाहा करें ना चाहा से कबंदी, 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 कबंदी वहांँ है यह प्रॉद्ट थिए यह यहां क्यों आए अब यहां को शिकाद करने तो नहीं सॉरी वापसा के आर्थी उताती हुँ हम अब यहां आर्थी चाचान मुझे भी आर्थी भैया उन्हें भी आर्थी देदू हादे दो आर्थी देजिए बात बताई तो नहीं न अगर बताई न तो पूरे खेत में आग लगा दूंगी तुम्हें भी याग लगा दूंगी भाईया हां बोलो यह भी बहुत बड़ी भकते मेरी ही तरह हां जी हां जी तुमने कुछ कहा मैं पहली समझ चुका हूँ ज्या बोल के मेरा बीपी मत बड़ा छोड़ दो लक्षमी जी भाईया वो लो गनेश चतुर्थी के चंदा के लिए आये हैं अपने हाथों से दसजर दे दो चाचा जी किसको कितना देना चाहिए तुम्हें पता है उसी तरह पता नहीं पर आपको मेरे बारे में बहुत कुछ पता चल रहा है जान पते जी पारवति पुत्रा क्यों हो चड़ीओ उच्चा हनुमांंजी आंचि isso पागल कहीं के इस सुनामी सुब्व को कुछ पता नहीं है तू समझता है उन्हें और इने कोई अंतर नहीं है इस अवतार में उनके पीछे पूछ है और उस अवतार में आगे सून है चुपचा प्रातना कर सुमी गनेश अनुवान जी मैं कुछ जादा नहीं मागोंगा हुहरुंन है अलुछ मंदिर में लड़की काकणते हैं वह किवी शूनामी शुब्वु के सामने कर दो मायोंगा तू मेंनिया ईयू इनुन अटू मैं तूम्ह पहले ऐसे चुवेगा तुम चुपर होगी फिर तूम्हे पकड़ेगा उसके बाद फिर अखर तूम चुप र को तो मोहें मंने दो सूम लेगा मेरा पति उजिछ चुएगा? तुमारा बनना क Enemy नहीं तूमारा बन के लिए हुँ रंड़ियो पुर्क मार गूर यहां भूरियो आ रिखता चोना यहां तुमारा मानना कि … तुमारा मानना बनना रहो पर बनन był पंडित आर्थी करो कैसे आज में है किसी को कोई इता मारता है क्या तोड़ जेता है कोई ने जब थेतों में आम दोड़ रहा है परी पाप्रे जाओ जाओ ले अाओ ओूँ अछ़ कोई जब आमें अजब आूँ व Wik हूँ अब एव हुँभधत प्ड़स भाया भाया लक्ष्मी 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 भाया लक्ष्मी को साम ने कार गिया भीया आप लक्ष्मी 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 शीवा जी जल्दी से बैट को बुला कर ला जल्दी तेरी इतनी हिंवत कि तुने मेरी बहन को काटा चाचा जी इस गाव में एक भी साप नहीं रहना चाहिए उनके बिल तक तोड़ दो नहीं भाईया उसकी कोई गलती नहीं मेरी ही गलती है उसे छोड़ दीजिए नहीं बेहन मैं इसे नहीं छोड़ूंगा मेरे लिए छोड़ दीजिए भाया खत्रा टल गया बेटा जहर पैरों में है इसलिए अगर रात को सोएंगे तो वो जहर सर पे चड़ जाएगा तो आज रात इसे सोने मत देना बस ठीक है बेट जी साहब इस गाउं में किसी पे मुसीबत आती है तो आप ही देखते हैं आपकी बहन पर मुसीबत है तो हमें नीन कैसे आएगी पूरा गाउं जाक कर आपकी बहन को सोने नहीं देगा आज की रात कि मैं था नें देख लेकिन आख है कि पुछली बार हां अधे फिरसे लिखों मेरी क्लास्मेंट नंदे नी उससे बचा लेजिए है ला पोली स्केशन हलोग हुआ है है कर दो दो दोर किक है दो जो पर पर जो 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 से दो से झाल जो हूज से और जो जो हूज से अट अ कैसे झाल । वाँ Sloven कर दोर, लुष रुए, हा सा रुष मैं! मौई सक dakजो पाम! हाँ ! लुए! हा भा हा ! झायओ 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 हाई! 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 हाई? हाई? है चल लेके जाईए चल जा अब बताओं कौन था वो तुम्हारे पीछे क्यों पड़ा था वो मेरा जीजा है तुम्हारे जीजा हाँ छे महीने पहले पेताजी की मौत के बाद मैं बिलकुल अकेली हो गई थी तब दीदी मुझे अपने घर ले गई थी उन्होंने सोचा कोई अच्छा रिष्टा देखकर उसकी शादी करवा दोंगी नंदीरी तुम्हें अपने बालों में गजरा लगाने का बड़ा शौक है ना देखो उस दिन जो रिष्टा आया था वो अगर तैय हो गया तो तुम अपने बालों में गजरा लगाओगी रोज नहीं साड़ी पहन तुम्हें ये लड़ू खाने के लिए कहा नंदनी तुम भी खाओ मू मीठा करवा रहा है मतलब कोई अच्छी खबर होगी है ना हाँ बहुत अच्छी खबर लाया हूँ पांच लाग दहेज मांगा है उन लोगों ने पांच लाग रुपे इतने पैसे हम कहां से लाएंगे नहीं ला सकते हैं ना इसलिए एक निर्ने लिया है मैंने वो क्या शादी के लिए कोई लड़का नहीं मिल रहा है इसलिए सोच रहा हूँ कि तुम्हारी बेहन का पती मैं ही बन जाता हूँ क्यों मिठाई कडवी है क्या गले की नीचे नहीं उतर रही है आपकी बत्नी तो मैं हूँ फिर अब दूसरी शादी कैसे कर सकते हैं मुझे पता था तू नहीं मानेगी इसलिए तेरे लड़ू में मैंने जहर मिला दिया है थोड़ी देर में तू समशाल और मैं मंड़ा पे पहुँच रहां दीदी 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 सीने में दर्थ की करण मौत हुई ऐसा सज़ेट लेकर पुलीस को भरोसा दिला दिया मेरी शादी हो जाए यही दीदी की आकरी इच्छा थी ऐसा घावलों का भरोसा दिलाया और अब जबरदस्ती मुझसे शादी करने जा रहे है इसलिए मैं भाग कर आ गई शांत हो जाओ नंदिनी रो मत तुम्हें बचाने वाला हमारा शोक है यह पता चला न तो तुम्हारा जीजा तुम तक पहुचे का भी नहीं तुम दरो मत भाईया ऐसी स्थिति में नंदिनी का अके लिए रहना ठीक नहीं है हमारी फैक्ट्री में इसे कोई काम दे दीजिए फैक्ट्री के ग्वाटर्स में रह लेगी ठीक है लक्ष्मी बस के लिए भी सुनामी सुभू को वेट करना पड़ रहा है सीम से बोल कर ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर का ट्रांसफर करवा दूगा तब तब लोगों को पता च मुझे पता है आप कौन है सुनामी सुभू को तो इस एरिया का बच्चा बच्चा जानता है मैं आपका बहुत बड़ा फैन हूँ अगर आपनी बैटेंगे तो मैं साइकल नहीं चलाओंगा आईये ना बैया आईये ना जबकि हम दोनों की मां अलग अलग है किसना अच्छ कर दो को ठोकने के साथ साथ मेरी बीवी के उपर भी जाता हारा आप कर दो आएंदा ध्यान लग डाटिक है कि अजया भुआ इधर ख सींघुका गारे नमें इवें यदर यदर कश्चनी में तुनि हाञा जेंड़े कहां और शिर्वार्भार्वी चुल्ड वाले रिज़ एकमैर साथ ऐख अच्ष फैनिन चंपशल्य क्यों तो Shen rallies को मुझे बार के लिए तुने आप देखा मेरी क्या है साइकल चलाना अभी शुरू किया है पीछे की सीट पर कभी किसी को नहीं बिठाया था इसलिए आपको बिठा लिया यह सुनामी सुम्भू तुझे लगेस दिखाई देता है क्या नहीं भाइया कॉम्प्रमाइज चल जा है अभाप रहा है घर जाके तीन ग्लास पानी और तीन क्वार्टर लेटा होगा अकाश किष्णा थेटर में आज से रोज चार शोज होंगे और पिक्चर का नाम है मैं तुक्रे बंद कर अपना मूँ सेकंड हाफ मैं बताती हूँ एई और आके देखिए देखके खुश हो जाए दान वीर शूर वीर कर्ण इसमें है हमारे अपने नागार जुन निर्माता है वेंकटेश एई रुक्यों गए गड़े में गई गाड़ी ओ अच्छा मैं नहीं नहीं आप बैटो दीदी हम दुक्राइए जोर से मार ना जोर से मार ना अधिस निकल ने रही और यह जोटो तुम से यह तो यह इतना भारी क्यों है दान वीर करन का बॉक्स है ना ओ नागर जुन की फिल्म ए इसे लिए इतना वसन है क्या ओके प्यों थांक यू भैस की तरह अंदर बैठके मुझसे धक्का मरवाती हो तुम लंगडी हो क्या तुमको धक्का नहीं मार सकती हो हाना सच में लंगडी हूं मैं सॉरी एक्स्टीमली सॉरी आपका सिर्फ एक ही पैर है यह मुझे पता नहीं था कोई बात नहीं जी थैंक यू आखिर बात क्या है भाईया आप सब लोग मुझे ऐसे क्यूं देख रहे हैं आखिर बात क्या है कुछ बोले बहुत अब टुम सबको हुआ क्या है हुआ हमें नहीं तुम है मुझे क्या हुआ है कपड़े लिनी जाओ तो खुद के कपड़े लेकर जाता ऐसा कहते है अपने मुझे नहीं कहने वाली हूं अरे बुझी तो ही बता बात क्या पैंट पैंटना भूल गए मतलब प्यार में गिर गए हो लक्ष्मी आज तो तुम अपने भाईया से मेंदी लगवा रही हो पर कल तुम्हारी शादी होगी तुम ससुराल चाओगी तब कैसे लगवाओगी ससुराल तो क्या इस दुनिया में मैं चाहें कहीं भी चली जाओ च या मैंने भाया को रांखी नहीं पैनाई तो समझळेना वो मेरा आखरी दिन होगा। है74 प्रसा दिन नहीं आएगा भाईया मैं थो कहने करि faru कह रही हैं मैं कहने बीए ऐसी बाते तुमारे मूह से नहीं आनी चाहिए समझ गई गई हूं अधिए पर अधिए बेहन के जनन दिन के अफसर पर हर साल इस गाउं में कुछ ने कुछ आप अच्छा काम करवाते हैं हॉस्पिटल बनवाया स्कूल बनवाया और अब कुवा बनवाया बहुत ही खुशी हुई बेटा इतने सालों तक कितनी दूर पानी लेने जाना पड़ता था यह कुआ बनवा कर तुमने हमारी मेहनत कम कर दी तुम सौ साल जी ओ सौ साल बचाओ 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 कोई बचाओ इस सुनामी के सामने रेप और किड्नैम यूँआ बहुत अर्जेंट है हट जा मुझे भी अर्जेंट है वे यह क्यों बेचारी एक आवरत को तीन लोग किड्नैप करते हो अब क्या वक्वास कर रहे हैं तुम्हारा रक्षा को तुम्हेरी भक्षा को गई मैं पेट से हूँ डेलिवरी के लिए हॉस्पिटल ले जा रहे हैं तो मेरे पती और भाई को माल रहे हो तो अब मुझे कौन होस्पिटल ले जाएगा कमीने अब कर रहा था कर रहा था रहा कर रहा तो शिस्टर को यहीं डेलिवरी हो जाएगा नेकर चाहा चलो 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 बैन चलो अज दो कॉटर्ण ज्यादा पीना पड़ेगा है और योग तुट नहीं दो अब तू पाप्री बुचु का अफ़तार हाई ओ आप कैसी है आप अच्छी होती तो मंदर क्यों आती मूवी देखने जाती शिकार क्यों रूब रुको जार मेरी बास सुनू अजख़ो क्या हुआ अपक荷 है उस दिन आप अपयान पैर नहीं था आज डायान पैर नहीं है एश्ञा नहीं है जिवाव का या ए सिल्ड का आपका बायाई पैर मेरी या लाव है वह आपका दायां पैर मेरे ताहि तरफ यह क्लियर बिल्कुल सही कॉ divisor शुटिन मैंने आपको सामने से देखा ऐस्मेरे आपको पीछे से देख यही程 था इसे लिए तो थोड़ा आगे तरने लिपशे सेफल देखते हैं है का मतलब यह नहीं है कैम कि भगवान ने आपके साथ बड़ा अन्याई किया था कि इस संवाज धारी सुनधरता देनी के दूस्टकर नहीं इंग पड़ा अन्याई किया अरे एक पैर से आपने कैसे किया साधना करने से इंसान कुछ भी कर सकता है क्या बात है यह भगवान विचारी के साथ कितना अन्याई किया आपने यह तुम्हारे दोनों पैर है रुको तुमने मुझे जूट बोला रुको तुमसे कुछ पर्सनल बात करनी है मुझे पर्सनल बात है मंदर में नहीं करते तो फिर कहां करते हैं पहले हाठ छड़ो ए रुको सुनो हाठ पकड़ा था तो ऐसे क्यों भाग गई हेलो बुद्ध के अफ्टार हां शाम को नेल पाक रोड़ पर मेरे खेट के पास मिलते हैं ये तुम क्या कह रहे हो मुझसे प्यार करते हो क्या अहां तो फिर शादी किससे करोगे प्यार किया है शादी करने के लिए मुझसे शादी करने के लिए मुझसे शादी करना मम के ना हो तो तो जिन्दगी भर मैं शादी नहीं करूंगा तुम बहुत गहराई में चले गया ये प्यार के चिकर में पढ़के जिंदेगी बर्बाद मत कर लेना क्या मैं आपको पसंद नहीं हूँ? मैं तुम्हें चाहे कितना भी पसंद कर लूँ अगर भाया को छोटी सी भी बात नहीं पसंद आए तो मैं शादी नहीं करूँगी क्या मतलब? मुझे क्या चाहिए ये मुझसे जादा भाया को पता है मेरे पहनने के कपड़ों से लेकर मेरे होने वाले पती तक सारी सिलेक्शन मेरे भाया ही करेंगे लेकिन प्यार और शादी ये परसनल बाते होती हैं मेरे भहिया मेरी जान है, उससे ज़्यादा पसनल और कुछ नहीं तुम्हारे भहिया ने किसी अंध्य या फिर किसी लंगडे से तुम्हारी शादी करवाई तो कर लोगी हाँ जरूर करूँगी, मेरे भहिया की खुशी से ज़्यादा मेरे लिए और कुछ नहीं है देखो आपका दिल बुद्ध की तरह महान है आपको और परिशान करने के लिए मैंने लंगडी होने का नाटक किया किसी भले इंसान को परिशान करने की गलती की है और यह पहली गलती है जो मेरे भाया को नहीं पता आगे से कभी ऐसा नहीं होगा देखो मेरी बात तो सुनूँ प्लीज अगर तुम्हें कोई बात करनी है तो मेरे भाया से आकर करना प्लीज ओकी देखा तुमने उसे पसंद है फिर भी जब तक मुझे पसंद नहीं होगा वो शादी नहीं करेगी उसकी इच्छानुसार लक्ष्मी की शादी करवाना है भाई के रूपे मेरे जिम्मेदारी है वो कैसा इंसान है उसका परिवार कैसा है हमें जल्द से जल्द जानना होगा तुम अच्छा है कि नहीं हम लोग अभी पूछ देते हैं चुप रहो इस दुनिया में किसी से भी पूछोगे तो वो कहेगा कि मैं अच्छा हूं इसलिए हम उसके घर पर नौकर बन कर जाएंगे जब उसके करीब रहेंगे तो उसे अच्छी तरह जान जाएंगे घर में उसका भाई बनना आपकी खुश नसीबी है ये मैं नहीं जानता लेकिन आपके घर में मैं नावकर हूँ ये मेरी खुश नसीब हो गया अब चल ये भी न जी बोलिए वरकर्स के लिए आपने क्वाटर बनवा कर दिये हैं और हर त्योहार पर बोनस भी दे रहे हैं उनकी वज़े से मैं कमाता हूँ जो कमाता हूँ उन पर खर्च करता हूँ that's all मैं जो बोलना चाहरा हूँ वो समझे हमारे लिए काम करने वालों का खयाल रखना हमार जी देरेंप लेक्चादेरां प्लीज लेक्षान एस रखना हूँ जोग में हो कि यहालों किया हूँ बय खचे लुजा है भчи कि फप्रक्री रहा इधाई झाल! Чब भुट। ते पुट ते ट頭 दो दो तो था ते ट centrif आप ते दुट। कर दो, कर दो! कर दो! टॉ кüzमने यो अरे जो हुआ वो बताओ ना वो में रोड से आ रहा था तो एक्सिडेंट नहीं हुआ ओफिस से जब मैं घर आ रहा था तो रास्ते में कुछ अब भाए इन्होंने आ कि मेरी जान बचाई है बहुत बहुत धन्यवाद नमस्ते जी आपने आज हमारे जान से प्यारे दिवर की जान बचाई हैं अगर आप लोग हमें कुछ काम दे देंगे तो भाए या नौकरी की तलाश में शहर में आया है मैंने सुचा क्यों ना हमारे अब काम शुरू कर देंगे तो मैं भी वही सोच रहा हूं कपड़े दोने का काम या बरतन दोने का काम हम जिस काम के लिए हैं वो देखा भीया सगा भाई नहीं है फिर भी इतनी देख भाल कर रहे हैं वो सगे भाई नहीं है हाँ यह सब भाई और बहन के बच्चे हैं घर के नौकर ने बताया ए ए कहां को मैं खाना क्यों लिखा रहा है ए छोटे सहाब प्यार में पड़ गया है शायद वो लड़की कौन है यह बता देंगा तो अच्छा होगा बताने में शरम आ रही होगी इनको वो लड़की हमारे लेवल की नहीं होगी शायद गरीब घर की है क्या कितना भी घर की लड़की तो फिर भी वो लड़की हमारे घर की बहु बनेगी कैसे है उसने दिल लगा लिया है इसलिए हमारे फैमिली मेंबर्स उसके पैरों पर गिरकर यह रिष्टा करवाएंगे हमारे देवर की खुशी हमारे लिए सब कुछ है अरे इतना पर भी क्या सोच रहे हो बेटा वो लड़की कौने बता दो आखरी बार पूछ रहा हूं इजट से बता दे हां नहीं तो तुमारी भावी को तलाग दे दे हैं यह जो पूछ रहे हैं वो बता दो वरना हमारी शा से थोड़ा भाव भक्ती होना चाहिए कैसी बाते कर रहे हो अपनी बहन की पसंद को भला कौन भाई मना करेगा क्यों क्या उनके भाई कोई भी हो उससे हमें क्या उसका भाई क्या कोई शेर है जो माट डालेगा चोटे साहब सीधे उसके भाई के पास चाहिए और बोल कि अज आएंगे आज का दिन बहुत अच्छा है आज ही जाकर उसके भाई से बात करके शादी तयकर दिए कि इस तो बहुत अच्छा मैनेज किया है आद माई एक भाई आई ना बन्हा यह वाई तो बुलाओ बेटी भाईया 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 नमस्ते बैठे न आप सब मुख खोल के ऐसे क्यों देख रहे हैं बैठे न हमारे घर का नौकर इस घर का मालिक बन गया नौकर कीसी कहा ये मेरे भाईया है वह जो कह रहा है वो बिल्कुल सच है बेटी इससे जब बात कर रही थी भाईया ने देख लिया था इसलिए तुम्ह रहुने वाला ससुराल कैसा है यह क्या भाईया एक महाराज होकर नौकर के रोप में अरे कुछ भी होने से पहले मैं अपनी इस बहन का भाई हूँ इस बहन के लिए हमारे घर का नौकर बनकर तुमने हमारे घर में जाडू और पोचा लगाया मुझे यकीन नहीं हो रहा लड़कियों को किस घर में ब्यान आई ये देखने वाले इस जमीन पर आपके जैसा भाई होना सच में आपके बहन के खुश नजी भी है यह सिर्प मेरी बहन नहीं है, मेरी जान है भाई की मान रखने वाली बहन, बहन के लिए जान देने वाला भाई ऐसा रिष्टा मिलना सच में हमारा सोभाग के है अब और देरी क्यों? रिष्टे की बाद फटा फट करते हैं इस घर में सबसे बड़े चाचा जी है, आजीनी के हाथों रिष्टा तै होगा मुझे ये शादी नहीं करनी भाईया ये क्या कह रही हो, तुम्हें पसंद है इसलिए तो मैंने ये सब किया मतलब मेरी शादी करके मुझे बेजने की जल्दी में है आप? जल्दी में नहीं बेहन, जिम्मेदारी कभी ने कभी लड़की की शादी करके ससुराल तो भेजना ही होता है ना? आज अगर मा पिता जी होते, तो वो भी यही करते वो होते तो सिफ मेरी नहीं, आपकी भी शादी करवाते पहले तुम्हारी शादी हो जाने तो बेहन आपकी शादी तैह होगी तो इमें शादी करूँगी, अब बताईए आप कब करेंगे करूँगा बेहन, मैं तुमसे जितना प्यार करता हूँ मेरी बीवी को भी तुम्हें उतना ही प्यार देना होगा जिस दिन ऐसी लड़की मिलेगी, उस दिन शादी कर लूँगा और अगर ऐसी लड़की ना मिली तो कभी भी शादी नहीं करूँगा ये क्या है भाईया, आप हमेशा मेरी खुशी ही आगे रखते हैं अपने बारे में ता सोचते ही नहीं मेरे भाईया हमेशा खुश रहे, ये मेरी भी इच्छा है अगर आप जिन्दगी भर कुवारे रह जाएंगे तो मुझे बहुत बुरा लगेगा हमारे माता पिता को पता था कि बच्चे होने के बाद वो मर जाएंगे फिर भी हमें चन्म दिया क्यों भाईया, इसलिए ना ताकि हमारा वन्शागे बढ़े उनकी ये इच्छा पूरी करने की आपकी ही जिम्मेदारी है अगर आपको शादी नहीं करनी है तो मैं किसी की पत्नी नहीं आपकी बेहन बन के ही रही है तुम जिस लड़की से शादी करने के लिए कहोगी मैं उससे शादी करूंगा ठीक है ये तुम क्या क्या रही हो क्या तुम मेरे भाया से शादी करने को तयार हो तुम्हारी भाया की पसंद क्या है ये जाने बेना भाया से बात करके ही आई हो तुम मुझे अपना जवाब बताओ मुझे मुझे अपना जवाब बताओ मेल आखने wszyscy से अंठिरे चुविए अखेगी मैदेख्यन एमेल 1020 जब जो यायादो आ अगर जिया थेमेल आ आखने पाईली मी तन्हों आखरीत जन्मेल आंधिर令 आखने जो भुझे एता कर्मक्र इडिले एक आखर बनस्वाlorे चुजब लो गयादो प्लक्षमी, क्या है ये, चुप हो जाओ, रो नहीं, घर वालों को छोड़कर, जब कोई भी लड़की ससुराल जाती है, तो वो दुखी होती ही है बेह, लेकिन ये दुख, खुशी के लिए आते हैं, दुख के लिए नहीं आते हैं, मेरी बेहन ने जिसे पसंद किया, उसी से उसकी शादी हो रही है, इससे मैं कितना खुशू तुम्हें पता है, वैसे भी तुम्हारे पास क्या कमी है, इतने अच्छे घर में जा रही हो, इतना अच्छा पती मिला है, इतने अच्छे उसके परिवार वाले हैं, इससे अच्छ कहाँ जाई हो तूं इस शादि के कारण हम धूर नहीं हो रहे हैं बलकि दो परिवार पास हो रहे हैं बहुन तुम्हारी आखों में आसूं में बेसे नहीं पाता हूँ अगर तुम खुश रहोगी तभी में खुश रह पाऊंगा थेक है बहुन झाल झाल करदो झाल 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 ये सब क्या है जी? पहले अपनी बेहन को इतनी हिम्मत दे कर भीश दिया और अब खुद दुखी हो रहे हैं बेहन के सामने रोता तो वो दुखी होती इसलिए अपना दुख अंदर छुपा कर यहाँ पे अकेला दुखी हो रहा है ये लक्षमी एक इतने अच्छे घर की बहु बनी है इस बात से आपको खुशी होनी चाहिए ऐसे दुखी नहीं होना चाहिए अहां देखिए थोड़ा अच्छा बहुत हो गया अभी आया अपनी बेहन को देखने के लिए आया था और इस घर की बहु को देखा ऐसी बहु के आने सामें बहुत खुश होई है यह सब भगवान की दया है पता नहीं हमने कितना अच्छे काम कियो होंगी जो इतनी प्यारी बहु मिली है हमें भावनियों के होते हुए मेरी बेहन की कमी पोरी हो गई मैं बहुत खुश है यहाद कोई भी लड़की अपने घर में खुश तो होती ही है पर ससुराल में भी इतना खुशी से रहना है सच में तुम्हारी खुश नसीदी है मेरी फोटो यहाँ आपको देखे बिना लक्षमी नहीं रह सकती मुझे पता है इसलिए मैंने ये फोटो लगवा दी थैंक्स आकाश बीवी के मन को समझने वाला तुम्हारे जैसा पती का मिलना मेरी बेहन की खुश नसीबी है अहां मेरी नंदु का घर तो बहुत ही बड़ा है नंदु नंदु नंदिनी कहां हो कौन है हां कौन है आप मैंने आपको पहचाना नहीं तुम्हारे नंदीनी हो ना हां बहुत ही कितनी बड़ी हो गई हो बच्पन में इतनी सी थी बच्पन में हर कोई इतना ही होता है आपके जितना नहीं है सही कहां बिटा वैसे आप हैं कौन अरे पागल मैं हूँ कांता सूरिय कांता पहचाना नहीं क्या थी पिता जी के मामा जी की दूसरी बीवी की बती जी हो मतलब तुम्हारी मौस ही वी ना बहुत पास की रिष्टता पास की हो आगे पीछे कोई भी नहीं है मेरी बच्ची हुई जिन्दगी को यहां बिताने का फैस लाकर क्या आई चलेगा ना बेटी कैसे मैं अरे इतना क्यों सोच रही हो नंदिनी यह हमारे साथ इस घर की बड़ों के रूप में रहेंगी अंदर ले जाओ वा बेटा सौ साल खुशी खुशी जी ओ आए मौसे जी आओ बिटी चलो आओ इतना अच्छा पती मिला है तुम कितनी किसमत वाली हूँ ओ शूरवीर जब तक तेरे वन्ष का मैं सर्वनाश नहीं कर दूँगी मुझे चैन नहीं मिलेगा हरे आकाश कैसे हो मैं अच्छा हूँ हमारी लक्षमी कैसी है वह अच्छी है आपके लिए good news है आप मामा बनने वाले हैं मामा मतलब हमारी लक्षमी मा बनने वाले है बहुत मुझा है अच्छा अच्छा वाले लक्षमी के चैन अच्छा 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 आश्रवात दीजिए या शेद्भा मामा अंत्प मैंने जवाब दिया कि मेरी बेहन शेदर है थब भगवान को गुछ सा आगया थम्हारी सुंदरता के सामने शुर्मिंदा है और तुम और बहुत क्या हुआ बधरिया τैक मामा जो पusion है समय ऑपर क्यों है ऐसा नंदनी से पूछने वाली मेरी बेहन कितनी बड़ी हो गई है आज मेरी प्यारी बेहन देखो मा बनने वाली है गर तो बहुत अच्छा है हमारे देवर का सेलेक्शन है गर किसके नाम पर है हमारे देवर के नाम पर है मतलब तुम लोगों के नाम पर कुछ भी नहीं है ऐसा कुछ नहीं है तो फिर कुछ भी नहीं है इसलिए देवर के पास रह रही हो क्या करें उपर वाला चपर फाड़ क देता है तो चैन से रह रहे हैं बिजनस में लॉस हुआ तो जायदाद बेच दी चाचा जी के बच्चे हैं इसे लिए आकाश हमारे पतियों को यहां ले आए और उन्हें फैक्टरी में नौकरी दे दी और हम सब को यहां लेकर आ गया अभी तो अच्छे भले हो कल तुम्हार बच्ची उन पर बोज बन जाएंगे तब नहीं नहीं हमारे दिवर बड़े अच्छी इंसान है असली रंग बहार आने तक सब लोग अच्छे ही लगते हैं वैसे भी यह तो तुम लोगों का मामने है मैंने ही बुलाया है तुम्हें किस लिए बतला लेने के लिए हिससे लेना है हमारे दुश्मन के परिवार से मेरे पती ने जो शराब बनाई थी उससे पी कर दस लोग मारे गए इस बात का पता चलते ही उशूर वीर ने हमें गाउं से निकल जाने पर मजबूर कर दिया हम शराब बनाकर उसकी गाउं बीचने लगे जैसे ही वो बात उसे पता चलते हैं कर दो, हो! वो मेरे पती की मौत का कारण बन गया और मुझे अकेला छूर दिया इस दुन्या में सरणने के लिए शूरवीर मर गया है ये पता होते हुए भी मेरे बदले की आग नहीं बुझी मैं एक अच्छे आउसर का इंतिजार कर रही थी पता चला कि तुम भी उनसे बदला लिना चाहते हो हम दोनों अगर हाथ मिला ले तो उशूरवीर के परिवार का सरवनाश कर सकते हैं मुझे भी वही चाहिए बोलिए मुझे क्या करना होगा मेरी प्यारी भांजी मेरी प्यारी लाडली यहाँ देख मामा जी को देख चिची चिची बड़ी बेटी कुन की नानी का नाम रखा है दूसरे बच्चे का नाम उसके नाना जी के नाम पर रखेंगा तो फिर इस बच्चे के लिए कोई नाम सोचा है क्या इसमें सोचने की क्या बात है इसका नाम भावी के नाम पर रखो नंदिनी आजाओ अरे नंदू भावी क्या हो पिटी असमा सुभा इतनी एची खबर मुपारक भावी आज से मेरा घर आपका मेका है नेरे घर में ही आपकी कोज भराई होगी ठीक है ना भावी नन्दनी की मा नहीं है तुम उसे मायका देने जा रहे हो बहुत खुशी होगी भावी यह हां लक्षमी इस इस खुशी के मौके पर आपको मुझसे एक वादा करना होगा चलो वादा किया आपका बेटा हो चाहे बेटी उसका जीवन साथ ही मैं ही चुनूंगी भाई यार ठीक है बेट आपके कहने से नहीं होगा एक बार भाभी से भी तो पूछ लीजिए तुम्हारा घर मेरा माई का है तो उसका जीवन साथ ही तुम चुनना चाहोगी तो इसमें गलत क्या है लक्ष्मी क्या हो लिया अरे बेटी लंदीनी लंदीनी बेटी बेटी कुछ लियो और सट्टी को जाएगा पुच्छ टेल लेक्टा है पुच्छ बच्चा गर्म में ही मर चुका है अपरेशन करके बच्चे को बहा निकालना होगा और इतना ही नहीं अंदर काफी इंफेक्शन फैल चुका है जल्दी से ही अमें कुछ करना होगा तो फिर बच्चे बच्चे की उम्मीद करेंगे तो मा की जान को खत्रा हो सकता है बच्चे नहीं हैंगे तो भी परवान है डॉक्टर मुझे मरी बीबी चाही ओकी, आइविल मेक अरिंजमीद्स चाचा जी, यह बात किसी को पता नहीं चलने चलने खासकर लक्षमी को नंदनी पेट से है, यह पता चलते ही सबसे ज़्यादा खुश हुई थी मेरी बेहन लक्षमी पैदा होने वाले बच्चे के लिए उसने कितने सपने देखे जब उसे पता चलेगा कि बच्चा पैदा ही नहीं होगा तो मेरी बेहन सहन नहीं पाएगे चाचा जी रुको लक्षमी, इस बारे में सिर्फ तुम्हें पता है अगर तुमने ये बात भाईया को बताई तो तुम्हारे भाईया ये बात बरडाश नहीं कर पाएंगे प्लीज, प्लीज तुमने जो पावडर दिया था, वो मिठाई में मिलाकर मैंने अबोशन करवा दिया गुड मैंने भी तुम्हारे कहरें पर आपरेशन कर दिया है उसकी कोग खाले होगी है यह रखिए इस नंदनी यह है यह सब क्यों हो हमारे साथ शाहिद माँ बनने की कुछी पर नसीब में नहीं है चीची यह कैसी बात कर रहे हो देखना तुम जरूर मा बनोगे अपने बच्चे को गोध में लेकर तुम उसे अच्छे से खाना खिलाओगी नंदनी बेटी नंदू जूस बिलो बेटी नहीं मौसी जी मेरा मन नहीं कर रहा ऐसा भोलोगी तो कैसे चलेगा नंदनी लो पीयो आप अब फैक्टरी जाएए बेटा काम पर जाने लगोगे तो थोड़ा दुख कम हो जाएगा अपना द्यान रखना पीलो बेटी दुखी होकर बैठने से नहीं चलेगा ऐसा क्यों आ इस बारे में सोचो सब समझ में आ जाएगा मेरा शक है कि कहीं तुम्हें बच्चा हो गया तो उस पे और उसके बच्चों पर प्यार कम हो जाएगा इसलिए लक्षमी ने अबोशन करवाया होगा या फिर बेहन के बच्चों से ज्यादा प्यार है इसलिए तुम्हारे पती नहीं करवाया होगा ऐसा वो क्यों करेंगे क्योंकि वो दूसरे भाय बैनों की तरह पड़ार बनने का कारण लक्षमी ही है बेहन के कहने पर विना उन्हों ने पेरे कले में मंगल सुद्रबान दिया और इस घर की रानी बना दिया मुझे ऐसे लोगों पर शक करना पाप है अरे पगली कहीं की जिसका कोई नहीं है उसे इस घर की बहु बनाने पर वो सब कुछ सहलेगी ऐसा ही सोचा होगा चुप किजी मौसी जी जैसे जैसे उम्र बढ़ रही है आप कुछ भी अनाफशनाफ सोचे जा रही है इसलिए मेरे पत्ती और मेरी नरत की बारे में बक्वास किये जा रही है जो भी हो मुझे जो सही लगा वो मैंने तुम्हें बता दिया फिर भी मुझे क्या ये क्या लक्षमी अगर तुम इस तरह खाना पिना छोड़ दोगी तो तुम्हारी तब्यत खराब हो जाएगी भागवार ने कभी किसी के साथ बुरा नहीं किया उनके साथ उन्होंने मुझे सिर्व भाई का प्यार नहीं दिया माँ बाप का प्यार भी दिया है जिस भागवार ने उन्हें मुझे दिया शाद होने की नजर भया को लग गई मैं उनके बच्चे की बूह नहीं परवाऊंगी यहां तक कि भया के साथ उनका यह दुख भी बाट नहीं पाऊंगी लक्षमी तुम धीरत से काम लेना होगा मुझे यहां समालने के लिए आप है और वहां मेरे भया सारा दर्द अपने दिल में लेकर अकेले तड़प रहे होंगे सुनिए बच्चों को लेकर मैं भया के पास चली जाओंगी हमारे बच्चे उनके सामने होंगी तो कम से कम उनका दर्द थोड़ा तो कम होगा ठीक है लक्षमी लेकिन तुम अंदर से दुखी हो यह बात तुमारे भया को पता नहीं चलनी चाहिए ओके मेरी पारू के बिना मैं नहीं जी सकता है यह जहर पी के मैं मर जाओंगा जूजरों आपके बिच पी जाओं किसी बहस दर्द की रखी है क्या है का रखा है यह पनौत इस वक्त के उट अठाप गया चेए क्या था वो कुछ नहीं भाई पीछे क्या है कुछ नहीं भाई तो फिर यह चुपा रखा है यह पूरा बोड़ी जहर है तुम बच्पर में दूद पिकर बड़े हुए हो और माई यह जहर पिकर बहुत है बाई सिग्रेट भी तब जॉब कर रहा है नियुया बाई यहां पर जलन हो रही गया जलन हाई यहां भी जलन होरी वह वहीं तो भाई वह सेले की शादी हो रही है वह दर्द में शहनी पारा था इसलिए विसकी में जहर मिला के पीरे वाला था कि बीच में तुम हांके विसकी विसकी कहके पी लिए तुम मुझे गाली दे रहा है यह ठीक नहीं है बारो तुम आ गई क्या पारवती मेरी पारवती आ गई भाई भारो मेरे जिन्दा रहने में इस देवता का हात पारो मैं इनका आशिरवाद लेना चाहिए पारो लो आशिरवाद लो अश्रुवाद माग रहा है इससे में इसकी जबूरत है क्या ले चलो वह बचाले ले अब कहा है अब मैं भाग ना होगा अग्या सबसार अब मेरा बेटा हुआ तो मैं उससे आपका ही नाम रख दे चल जाले ज़ेन चल जबाशिक होगश्त कि यह लोग का है स्वार्ग लोग का यह मैं तो अब तक मारा नहीं साहब जी हर साल अपनी बहन के नाम पे आप कुछ न कुछ अच्छा काम करते हैं इस बात अगर माता जी का मंदिर बनाएंगे तो अच्छा होगा आपने जैसा कहा वैसा ही मंदिर में जरूर बनवाओंगा मैं लक्ष्मी को फोन करके आने को कहता हूं उसी के हाथो भूमी पन होगा चाचा जी सारी तैयारी आपको ही करनी होगी वह सब मुझ पर छोड़ दो उधर देखो बात करते लक्ष्मी आगई तुम सौ साल जी होगी लक्ष्मी आजाओ बेटा आजा लक्ष्मी एई कैसे हो आजाओ आजाओ मैं बहुत अच्छा हूं नंदू क्या हुए लक्ष्मी सर्वनाश करने वाली लक्ष्मी है वैसे भी मुझे क्या हाँ ठीक है नमस्ते अरे चाचा जी आप जल्दी से जाकर लक्ष्मी के तैयारी की तुम कबाई कैसी हो अच्छी हो बस किजी मौसर जी कोई बात नहीं खाओ बेटी खाना किसने बनाया क्या हुआ नमक क ज्यादा हो गई है ऐसी कोई बात नहीं है पर किसने बनाया है मैंने यहीं बनाया है बस यहीं बात है यहीं सबजी अगर मेरी बेहन बनाई होती तो और स्वादिष्ट बनती है न भावी ने भी अच्छी बनाई है भाईया पर अगर तुम बनाती तो और भी एक जमाने में एक राजा था और उस राजा के आठ बच्चे थे और वो आठो के आठो बच्चे जंगल में जाकर आठ मचली लेकर आए रुक्या मामा जी, क्या हुआ? जंगल में जाने वाला चानवर लेकर आ सकता है, मचलीया कैसे लाएगा? मुझे तो ऐसा कुछ शक्षी नहीं हुआ मामा जी मामी आ गई मामी आ गई अब कहानी बहुत हुई जाकर सोजाओ हाँ मामा जी के पास हुए मामा जी के पास ही सोगे तुन लोग रात बहुत हो गई है अब बच्चों को भेज़ दीजिए अरे नंदनी ये यहीं सोने के लिए कह रहे न तो फिर मैं इतने बड़े घर में तुम्हें सोने के लिए जगे की कमी है क्या कहीं पर भी जाकर सोजाओ तो बताओ हमारी कहानी कहा तक आई थी इस घर में तुम्हारी क्या एहमियत है अब तो समझ गई होगी मैंने तब पहले ही कहा था, पर तुम कहां मेरी सुनती हो, अनुभा उसे ही कहा था तुमसे, हाँ, वैसे भी मुझे क्या, अब क्या हुआ, क्यों में बलाया तुमें, वॉकर्स के लिए हॉस्पिटल बनाना है, उसके लिए मुझे लोन चाहिए, हाँ, सेड जी ने लोन देने के लिए हां कर दी है आप जाके एक करोड ले आईए ये लिजी पेपर्स हास्पीटल की बात पर एक बार सोच लेंगे तो अच्छा होगा आपने पहले भी ये बात कहिए मैंने सोच लिया है हास्पीटल हम बनवाएंगे ठीक है जरूरत है जरूरत है पर उसके लिए कोई लिमिट होनी चाहिए पर आपकी भी लिमिट होनी चाहिए घर में आप जो कुछ बोलते हैं मैं सुन लेता हूं लेकिन ये ओफिस है यहाँ जो मैं कहूंगा आपको मानना होगा हुझे कुछ जरूरी काम है आप लोग प्लीज यहां से जाएए बात वो नहीं है वरकर्स के लिए अगर विल्यू प्लीज गेट आउट कि अज ओफिस से गेट आउट कहा है कल घर से गेट आउट होने को गहेंगे तो कहां जाएंगे अगर ऐसा हो गया तो हम रोट पर आ जाएंगे कांता मौसी नहीं कहा था कि एक दिन ऐसा जरूर होगा ध्यान से रहीगा अभी ध्यान देंगे तो ही हमारे लिए अच्छा होगा आप बात क्यों नहीं करती भावी अब तुमसे बात करी रहे हो ना तो मुझी क्या जब तुम् ठोशा जब को मेरा नमस्तिय आपको नहीं आप परलाम वहीं सोलूशन होता है और जब सोलूशन होता है तो हप्रबलम होई नहीं सकती कुछ समयंब यह इसी बात बोल सकते हो कि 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 मैं जो कह रहा हूं वह जहां से सुनो आकाश ने जीपियर कंपनी के फाइल लेकर आने को काया साइन करने के लिए तो साइन करते वक्त मैं उसे फोन करूंगा वह जब मुझसे फोन पर बात करेगा तब उसे पता लगे भी नहीं इन स्टैंप पेपर्स और ब्लैंक चेक्स पे साइन करवा लेना ठीक है ओके ठीक है ना ओके सर मैं भिजवाता हूं थैंक यू भाया जेपी वालों का अग्रिमेंट रिडी है ना रिडी है बस तुम्हारे साइन की ज़रूरत है हुआरत हुआरत हाया आब यभूह बहुआ यह फाइल में भीजवा देता हूं जिपी ऐख ओके फाइल ओके पास हलो आपके बच्चे नहीं ना आपके हाथों से पूजा करना अच्छा नहीं होगा लक्ष्मी तुम जाकर पूजा करें या वो अरे पूजा तुम्हें ही करनी होगी लक्ष्मी जाओ बेटी जाओ जो मान हुआ वो काफी नहीं है जो अभी तक यहां करी हो चलो इससे पहले कुवा बनवाय था इस जनम दिन पर मंदिर बनवाय जा रहा है अब तो समझ जाओ तुम्हारे पती को चाहिए बेहन और उसके बच्चे ये पुजा तुम्हें करनी चाहिए थी उस लड़की क्या हाथो करवाया मतलब समझ रही हो ना तुम्हारा पती तुम्हारी कितनी इज़त करता है पुरे गाउने देख लिया कुछ समझ मैं इस तरह से बोली ना कौन-कौन कितना लेगा मैं बताता हूँ सेट के पास एक करोड की करजी का नोट लिखा है आकाश ने और एक नोट पे दस्खत करवा कि उसके नाम पे तीन करोड का करजा लेगा तो कुट पलोगे चाहर करवा और आप नाइडू को देने के लिए दस्खत किये हुए चेक दिये ना वो चेक से बैंक का पैसा सब अड़प गया तुम चिंदा बत करो बाव और फेट्रणी पेपर पे दस्खत करवा के फेक्टरी भीकवा दिया पांच करोगा उसमें दस्खत किये उसे हमारे माथे की ल इसको बिल जाए तो ऐसा ही होता है इससे पहले कि यह बात तुम्हारे भाई को पता चले कोई न कोई बहाना करके इस घर से बाहर निकल जाओ पकड़ो हम शाम को चले जाएंगे इतनी जल्दी कुछ जरूरी काम है यह क्या बात होई तुम लोग अभी आ और अभी जा रहे दो चार दिनों रुखना चाहिए न आप मुझे कार देंगे ना मामा जी अरे कार क्या कार के साथ साथ तुम्हें घर भी दूंगा नंदू सुना क्या मामा मामा जी मुझे कार और घर देने वाले हैं मैं नहीं आओंगा मैं मामा जी के पास आओंगा लक्ष्मी आकाश को जरूरी काम है इसलिए तुम लोग जाओ लेकिन बच्चों को मेरे पास छोड़ दो बाद में भिजवा दूंगा ठीक है भाईया अब बच्चों को रखना है तो लक्ष्मी को भी रहने दीजिए ना नहीं तो लक्ष्मी के साथ साथ बच्चों को भी भेज़ दीजिए मा और बच्चों को दूर करना अच्छी बात नहीं है आधी रात को बच्चे उठकर अपनी मा को ढूर नेंगे तो क्या करेंगे अब? छोटे बच्चे अपने पिता से दूर रहें तो कोई बात नहीं पर मा से एक दिन के लिए भी दूर नहीं रह सकते मा और बच्चों के बारे में तुम इतना सोस्ती हो फिर भी तुम्हें भगवान ने बच्चे ना देकर बहुत अन्याई किया है भावी आप देवी हैं बच्चे को मा से दूर नहीं करना चाहिए ऐसा ख्यार एक देवी के मन में ही आ सकता है मैं खुश नसीब हूँ कि आप मेरी भावी है और मेरे बच्चों की मामी तुम दोनों भाई बहन ही तो मेरे खाली कोक का कारण हो तुम दोनों को अलग करने तक मैं चैन से नहीं बैठूँगी तुम्ही नेंद अगर आप भी गई तो भी मैं तुम्हीं सोने में दूंगी हेई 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 चॉपलेट लेगे आएँ सब को मिलेगी ठीक है सब को चॉपलेट दे दूँ जाओ जल्बी आओ हलो मैं नाइडू बोल रहा हूं नमस्ते नाइडू जी आपको चेक मिल गया ना इसे नहीं चलता है नहीं सर दरसल मैं अपने ससुराल गया था सब्सक्राइब पैसे देना सीखो मैंने अपने भाई को चेक दिया था सर उससे मुझे कुछ लेना देना नहीं है मुझे बस अपना चेक चाहिए तहीं तो मैं कूट तक जाओंगा तो नहीं हाएंन भया के बिवल्द कियो उख्याय जाने से पहले मैने आपको 60,000-huhches अAyat की वधिया की आपके सामने सामने मैंने था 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 थो और चेक दिय को ढूए हो यह पता नहीं हो अगर दियाओ ना क्याओ59 30-Carlos चेक देने के बाद मैं जूट क्यों बोलूँगा आप से करोड़ बीना पैसों के गरीबी में जी सकते हैं पर ऐसी बाते सुनने के बाद नहीं जी सकते हैं चलो अब इसे खरे करे क्या देख रहे हैं चाहिए जाकर उन्हें रोक यह इस पड़ी हो जो चाही है तो चाही है जो जो जो, जो जो जाए है इतना खुए पर खबिं रही समझ का रह एक समय हो! जो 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 जबादी कुछ नही सुना है सुगे तैदी जो जो जजी देंगे वयोच अब जाले, तज कीजी ना चाचा जी आप पहले 20 लाख लेकर जाएए और मंदिर के कॉंट्रेक्टर को देदेगे बचे वे 20 लाख वो मंदिर का काम होते ही देदेंगे क्या देखा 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 लाख रुपे कैसे खर्च कर रहा है बीवी के लिए कभी भी ऐसा खर्चा किया क्या श्रीपुरम से अचारे जी ने फोन किया देवी की मूर्ती तयार है हम अगर जाकर ले आए तो चाचा जी आप पंडित जी के साथ श्रीपुरम जाईए मैं जाकर बैंक से पैसे निकालता हूं और सीधे वहीं आता हूं ठीक है तो तुम्हारे ओने वाले बच्चों के लिए क्या बचीगा चिलर रह जाएगा वैसे भी मुझे क्या ऐसा मत कहिए मौसेजी अब आप ही बताएए क्या करूं मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा तुम इतनी सुन्दर हो पती को पल्लू से बांद के रखो नंदू नंदू वहाँ है मूर्ती देवी जी की मूर्ती बहुत अद्बूत है ना हाँ हाँ बहुत सुन्दर है आचारिय जी का हाथ लगते हैं किसी भी मूर्ती में जान आ जाती है यह सब तो आपका सम्मान है थोड़े समय में मूर्ती पॉलिश हो के तयार हो जाएगी फिर आप ले जा सक थेक है क्यों बेटा अचाना क्या हुआ अब क्या हुआ पता निर अपना दिहान रखना एक्सक्यूज में मिस्टर आकाश इस घर को जब्त किया जा रहा है यह आप क्या कह रहें तुम्हारे पती ने सेट जी से चार करोड का करजा लिया तो कुछ तो करेंगे ना वो मैंने उनसे एक करण रूपे लिये थे पर इस डॉक्यूमेंट में तो चार करोड लिखे वे हैं और यह दस्तकत आ आप नहीं किया ना आपने आपके भाईयों को पावर अफटाउनी देकर फैक्ट्री और बचीवी जायदात बेच दिये यह पता चलते ही उन्होंने कोट में केस कर दिया और इस घर को जब्त करने के लिए कोट ने ओडर दिया है चार करोड के पेपर पर दस्तकत पावर अफटाउनी पर दस्तकत यह सब क्या है जी दोका मिला है मेरे भाईयों नहीं मुझे दोका दिया है लक्षमी मिस्टर आकाश इस घर में मौजूद सोना जेवर पैसे मोविबल्स इम्मोविबल्स कोई भी वस्तू होगी तो घर से बाहर नहीं जा सकती है दिस इस कोर्ट्स ओर्डर मिस्टर आकाश घर और घर में मौजूद सभी चीजों की गिंती की तो भी आपके पर तीन करूर का कर्ज बागी है आपने नाइडू जी को जो चेक दिया था वो बाउंस हो गया है उससे संबंदित अरेस्ट वारेंट भी आपके ऊपर है आपके ऊपर है यह सब्सक्राइब सब्सक्राइब अब कुछ भी करेंगे तो फैयदा नहीं है तीन करोर कोट में भरके आप अपने पती को छोड़वा सकती है कि अग्युक्त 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 लक्ष्मी बोल रही हूं कौन है लक्ष्मी कि अग्युक्त कि अग्युक्त कि अग्युक्त कि अग्युक्त अग्युक्त कि अग्युक्त कर्जेवालों ने केस कर दिया और कोटने हमारे घर को सीज कर दिया उन्हें अरेस्मी करके ले गए मैं बच्चों को लेकर रोट पर घड़ी हूं शाम तक अगर तीन करोड नहीं भरेंगे तो उन्हें नहीं चुड़ा पाऊंगे ऐसी परस्थिती में भाईया के अलावा मेरे मदद करने वाला और कोई नहीं है अरे कितनी मुसीबत आगी लक्ष्मी तुम पर भाईय आएंगे तो उन्हें इस सब बताके उन्हें यहां भेज दोगी भाभी जैसे ही आएंगे भेजवा दूँगी तुम हिम्मत रखो हां भाईय तीन करोड चाहिए इसे कितने भी करोड क्यों नहों हम ये बात तुम्हारे पती को थोड़ी न बताएंगे वह वहां पे इंतजार करती बैठी रहे हां कहीं लक्ष्मी को किछ हुआ तो नहीं है हवा से हार सूग गया होगा उसके लिए इतना क्यों सोच रहे हो तुम्हां कुछ नहीं चाचा जी मेरा मन बहुत बेचैन है कि एक बार लक्ष्मी से फोन करके बात करता हूं कि अब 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 आखाश का फोन स्विच्ट ओफ है और घर में भी कोई फोन नहीं उठा रहा है पहन इस वक्त अपने घर पर की ओगी आज उसका जननलीन है अब तक हमारे घर पर आ गई होगी गर का नंबर लगाओ कि अब अब तो नहीं अब तो नहीं आई अभी तक नहीं नंदनी मैं जबसे यहां आया हूं सब अर्शु भी दिखाई दे रहा है मुझे इस बात की टेंशन है कि लक्षमी किसी परिशानी में तो नहीं है कुछ नहीं है जी आप फिक्र मत कीजिए थोड़ी दिर में आ जाएंगे और वो जैसे ही आएगी मैं आपको फोन करके बता दूगी ठीक है लक्षमी अपने घर पर भी नहीं है और हमारे घर पर भी नहीं है मुझे भी वही समझ में नहीं है जरूर मेरी बहन किसी मुस्यवत में ऐसा मेरा मन कह रहा है मैं अभी उसके घर जाता हूं आप मुर्ति लेकर अपने गाउं पहुंचे बहन नहीं आई इसलिए तुम्हारे पती इतने चिंती थो रहे हैं मतलब मुझे कुछ तो डाउट है क्या डाउट है क्यों नहीं आई है यह जानने के लिए अकर सीधे उसके घर पहुंच गए तो बापरी अगर वह बहां चले गए तुन्हें सब पता चल जाएगा तीन कर लोड़िया जायदात नहीं होंगे तुभी अनुभाव तो मेरे पास है तुम्हारे पती को अर्जंटली यहां पे खीच कर लाना होगा हलो लक्ष्मी आ गई क्या वो नहीं आई है पर यहां पे नंदीनी के सीने में दर्द हो रहा है सीने में दर्द हाँ बेटा सुबह से उसे ऐसा लग रहा है कुछ तो अशुब हो रहा है इसलिए टेंशन में थी और उसी टेंशन की वज़े से ना बेचारी की यह हलत हो गई है जल्दी हॉस्पिटर लेकर जाईए हाँ फिक्र मत करो डॉक्टर को फोन कर दिया है इससे न आपसे बात कर नहीं है लो बात कर बिटा सुनिये अचानक मेरे सीने में दर्द होने लगा बहुत अकलीफ हो रही है आपको देखे बिना कहीं मैं मर ना जाओ ऐसा डर लग रहा है मुझे जल्दी आ जाईए ना जी तुम फिक्र मत करो नंदनी मैं अभी वहां आ रहा हूँ मेरी लाड़ी मा राकी के इसके लिए मा आज रक्षा बंधन है ना तुम्हारे मामा जी को बानने के लिए नंदनी नंदनी अब कैसी है डॉक्टर फिक्रा करने की ज़रूरत नहीं है बीपी थोड़ा ज्यादा हो गया था मेडिसन दे लिए शीविल बी आल राइट चलते हूँ अब कैसी हो तुम सुनिए मुझे बहुत ज्यादा दर लग रहा है मुझे एक पल के लिए भी चोड़कर मैं चाहिएगा थे ठीक है न मिली तुम बिलकुल फिक्र मत करो निश्चिंट होकर सोजा हां सोचो एई सोचो आप में चाहिए बैठा बिटा मैं देखती हूँ जल्दी देखे लक्ष्मी होगी हालो लक्ष्मी है ना रॉंग नंबर रॉंग नंबर है बिटा रॉंग नंबर किसे भी तरह आज के दिन इन्हें की बेहन से मिलने से रोकना होगा लक्ष्मी अभी तक क्यों नहीं आए कम से कम फोन तो कर सकती थी आप मौसी जी क्या हुआ बिटा लक्ष्मी ने फोन किया था क्या नहीं तो नहीं किया अब कैसे करेगी फोन फोन क्यों नहीं लग रहा है लक्ष्मी खाना खालीजिये नहीं लक्ष्मी महारानी की तरह रहने वाली तुम्हें और अपने बच्चों को आज में रोट पे ले आया हूं यह दिन देखने से पहले मैं मर क्यों नहीं गया लक्ष्मी ऐसी बातें मत कीजिए अच्छे लोगों की ही वो भगवान इतनी प आपको तो मुझे हिम्मत देनी चाहिए और आप ऐसी बातें कर रहे हैं बच्चा को देखिए आपके बेना इनका क्या होगा अपने लिए ना सही इनके लिए ही थोड़ा सा खालीजिये तुमी कहा लो शेकत या घदी आपके लो मुझे है । अपका लोगा है कि आपकी जिया देदी आपका है आपका लोगाँ पक्या देदी कि सुनिए मैं भाइया के पास जाकर आती हूँ नहीं लक्षमी यह बात भाइया को पता ना चले तो ही अच्छा है पता नहीं वो मेरे बारे में क्या सोचेंगे वो कुछ नहीं नहीं सोचेंगे जो कुछ भी हुआ उसमें आपकी गलती नहीं है और जब भी मुसीबत में आती हूं तो भाइया के अलावा और किसके पास पास जा सकती हूं उनके अलावा और कौन बचाएगा हमें ठीक है सब्सक्राइब कर जाना कि मेरी तबीद खराब है फिर भी चले गए पहन मुझसे भी बढ़कर हो गई क्या अरे सुनो भाई यह केट पर सील क्यों लगा हुआ है कोर्ट ने इसे जब्द कर लिया है इस घर पे बहुत कर्ज है घर के मालिक को एरेस्ट करके पुलिस टेशन लेकी गया है वेचारी उसकी मजबूर बीवी अली हाथ अपने बच्चों को लेकर चली गई है उसके भाईयों ने से भोखा देखे पूरी जादाद अपने नाम करके उसे हावालात में जाने के मजबूर कर दिया पुलिव से तो हुआ है हुआ है हुआ है वहाई उन्हें छोड़ दीचे बरना अब दो भारे साथ क्या गलत किया था क्यों तुम लोगों ने उसे परिवार के साथ रोट पर कर दिया तुम्हें जो हुआ उसमें हमारी कोई गलती नहीं है इसका क्या दरा है इन सब का कारें वह सूरे कांता है कुछ भी को लेकिन तुम लोगों ने मेरी बेहन के साथ हान्याई किया है तुम लोगों को छोड़ दीजिए हमां क्या प्रणी होटे है इनका छेहरा देखकर मैं तुम लोगों को छोड़ था अब पुली स्टेशन जाकर तुम लोग अपने गलतियों को माल लो और शाम तक आकाश छूट जाना चाहिए वर्ना फिर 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 हाँ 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 अरे रे इतना अच्छा जग तोड़ दिया पनोधी कहीं के पनोधी जाओ अरे अच्छा चलोते हैं मा मा ने रहा भाबी ओ तुम आई हो मुझे लगा कोई भेकारी आया है बच्चों को ऐसे पालते हैं क्या शर्म नहीं आती तुम्हें मा पर ही तो जाते हैं बच्चे जरहालत तो देखो इसकी परिस्थिती ऐसी आ गई है भाबी वह पुलिस टेशन में है उसने जो किया होगा उसका परिदाम भुगत रहा है इसमें हम क्या कर सकते हैं वह कैसे हैं क्या आप नहीं जानती हैं तीन करोर जब तक नहीं भरेंगे वह पाहर नहीं आएंगे वैस बहीं आसे बात करूंगी और तीन करोर भीग मांगने आई हूँ यहां पर और वैसे भी तुम्हारे और बच्चों पर बहुत पैसे खर्च कर दिया है बचा हुआ भी लेकर जाने का इरादा है क्या भागवान करें मेरे भाया सौ साल जी मेरे माय के का दीपक हमेशा जलता रहे तो पर क्यों आई हो यहां नंदू तुम रहने दो मैं बात करती हूं देख बेटी लड़की की शादी करवा के भेजने के बाद दुख हो या सुख हो मौत हो या जिन्दगी हो सब ससुराल मे ही होना चाहिए शादी के बाद दो बच्ची होने के बाद माय का भाया मुसीबत इन बातों की लंबे लिस्ट बनाकर लेकर आओगी तो तुमारे भाया के हमेशा खुश रहे हैं यहीं मेरी प्राथना है अगर यह बात सच है तो जिस रास्ते से आई हो वहीं से चली जाओ इतना ही नहीं कोट में जो तुम्हारे पती को छुड़वाने के लिए तीन करोड भरने हैं उसके बारे में तुम अपने भाईया को बताना तक नहीं ठीक है भावी नहीं बताओंगी आज मेरा जनम दिन है राखी का त्योहार भी है भाईया के आने के बांद राखी बांद कर चली जाओंगी मैं कि राखे नहीं बांदोगी तो मर जाओगीक्या बजपन से लेकर आज तक में तुम अपने भाईया से जितनी दूर रहोगी न तुम्हारे भईया अपनी वीवी के उतने खरीब रहेंगे मा, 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 भूख लगी है, मा, अब खड़ी है, जा ना ठीक है, जाती हो भावी, बच्चों को भूख लगी है इने थोड़ा सा खाना खिला दो, इनके खाने के बार चली जाओंगी बच्चे है, ये सोचकर दया मत दिखाना, खाने के बहाने, इसके भईया के आने तक यहीं रुखने का प्लैन बनाया होगा पहले ही पनोती लगी हुई है एई, इज़त से बोल रही हूँ, तुम्हारे भईया के आने से पहले, इन्हें लेकर यहां से चली जाओ चलती हूँ भावी, बस बच्चों को थोड़ा सा खाना मन जाता खाना माना कुछ नहीं है, जाए हैसे चौनो भावी, निकले हैसे, निकले भावी चौनो, आहरी बार कह रही हूँ, आज के बाद अपने भाईया से मत मिलना और अपनी इस हालत के बारे में उन्हें मत बताना तुम्हें अपने भाईया की कसम है, लक्षमी इतना कुछ सुनने के बाद भी यही खड़ी है शरम नाम की चीज है या नहीं ये तो वो है, जो बातों सरी मानते, ला तुसी समझाना हूँ का अरे, लक्षमी जी, ये सब क्या है इस हाथों से आपने कितने लोगों को खाना खिलाया होगा और आज, लोगों के साबने अपने बच्चों के खाने के लिए फैला रही है असल में, उस बुल्डी ने जब से इस घर में कदम रखा है, इस घर की शांती खत्म हो गई है लक्षमी जी, मेरे घर चलिए आप, मैं खिलाओंगा सबको चलो बेटा, चलो बेटा, आजो, आजो आजो गोदी में आजा असल में, आजो, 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 आजो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि अ अ अ अरे जली गैं क्या निटा मेरा अगला मैं अपने हातों से खिला दो कि पीड़ भर के खाना विटा यह सब क्या है क्यों रे मैं सुखी रहूं यह तुझे पसंद नहीं है इसे यहां लाकर क्यों रखा है और तू पती जेल में सर रहा है इसकी फिक्र नहीं है तेरे भाईया परिशान है इसकी फिक्र नहीं है तुझे और तेरे बच्चों को बस खाने के लिए चाहिए बच्चे भूख के मारे तरब रहे थे इसलिए देखा नहीं गया मुझसे बच्चों से हमें प्यार नहीं है, तो तुम्हें किस लिए है? यह क्या तेरे बच्चे है? या फिर बच्चों के पैदा होने के बाद इन्हें तुमने रख लिया? इस खर में नौकर की ओकाद है तुम्हारी और मेरी बॉसी पर हाथ उठा रहे हो तुम सच है ऐसी औरत के उपर हाथ नहीं उठाना चाहिए बाकि ऐसी औरत को तो काट करके रखने नहीं चाहिए काट तुगा में तुछी मत मारो नहीं लक्षमी जी मैं इस औरत को काट के रहा हुआ है चोड़ दो इस देवी का चेहरा देख कर तुम्हें छोड़ रहा हूं वरना मैं तुम्हें मां हमें खाना नहीं चाहिए मां चले चलते हैं चले बेटा चले बेटा चले मां मां मेरा सेर घूम रहा है मां खुआल, कुछ दो... वेटा! फुटा, शुटा.. बेएए, उटा.. बेहए, उटा.. अबेए, उटा.. सबस्क्राइए.. में बेएए.. जरुटा..? बेटा, आखे खुल मेटा, आखे खुल, थोड़ो सा, पानी पीले बेटा, राजु, राजु उट बेटा, मा, मेरा बच्चा, मा, भूग लग रही है, मा, मा, मुझे भी भूग लग लग रही है, मा, नंदू, लगता है तुम्हारे पती आगए, लक्ष्मी, बहन लक्ष्मी, लक्ष्मी, अब लक्ष्मी यहाई है क्या, आई थी, आई थी, हमारे घर पे, हमारे लिए नहीं, शिवा जी के घर पे आई थी, जैसे ही हमें पता चला, हम उसे लेने के लिए वहाँ पहुँच गए, वहाँ क्या देखते हैं, शिवा जी और वो रंग्रलिया मना रहे थे और क्या, इस पवित्र खून पर तुम लोग इलसाम लगा रही हो, बहुत बुरा हुआ बहिया, मुझे शामा कर दीजिए, क्या बात है बता, मुसीबत में बैन बच्चों को लेकर मेरे घर आई थी, इन लोगों ने उसे धक के मार कर निकाल दिया, बच्चों ने भूख लगी है कहा तो, मैं अपने घर खाना खिलाने ले गया, पहला निवाला मूँ बे भी ने गया था, इन्होंने खाने पर नात मार दिए, कोई भी औरत मुसीबत में होगी तो, उसे भगवान याद नहीं आता, मैं का ही याद आता है, मेरी बेहन ने ये सुचा होगा, कि अपने भाई के पास आने से उसके सारे कश्ट दूर हो जाएंगे, ऐसी हालत में तुम लोगों ने मेरी बेहन को भगा दिया, अरे तुम लोग इंसान हो क्या, भूख भूख करने वाले बांसूमों को तुम ने एक निवाला तक नहीं दिया, और जब वो खाना खा रहे थे तो उन्हें लात मारा, कैसी हो रहत हो तुम, आखिर क्यों है, ऐसा क्या हो गया जो तुम मेरी बेहन से इतना नफरत करती हो, ऐसा क्या क्या उसने तुम्हारे साथ, जब तुम्हारा कोई नहीं था, तो उसने मेरी फैक्टरी में तुम्हें नौकरी दिलाई, ये गलती हो उसकी, तुम्हारे बारे में ठीक से जाने बिना, उसने तुम्हें इस घर का महारानी बना दिया, ये गलती हो उसकी तुम जो खाना खा रही हो, जो कपड़े पहन रही हो, जो जिन्दगी जी रही हो वो सब सब मेरी बहन की दीवी भीक है भीक नहीं सजा है आपके कुछ भी करने पर मैं चुप चाप बैठूंगी इसलिए अनाथ होने के बावजूत मुझे इस घर की बहु बनाने वाली आपकी बेहन है लाखा रुपए उस पर लुटाने पर भी मैं चुप चाप बैठी देखती रहूंगी इसलिए मुझे इस घर की महारानी बना दिया उसने बंद करो अच्छाई करने पर भी उसमें बुराई ढूंडने वाले तुम्हारे जैसे लोग किसी की महांता क्या जान पाएंगे जानने की ज़रत आपको है बहन ही सिर्फ जिन्दगी नहीं होती है बहन की बच्चे ही सिर्फ काफी नहीं होते हमारे अपने बच्चे भी होन इसमें हमेरे घर में गडम रखा यह भी मुझे पता है मैं मैं ऐसा क्यों करूंगी चुपो तुम हमारे साथ ही इतना पर बाद भी प्ताय है मैं तुम्हें चोड़ रहा हूं क्योंकि तुम एक और ओरत हो और मेरी मा की उम्र क्यों हो इसलिए अगर ऐसे लोगों की बाते तुम सुनोगी तो जिन्दीगी पर तुम्हें रोना होगा एक और बात तुम्हें पता है बीवी को प्यार करने वाला हर वेक्ति कि अपनी बेहन को प्यार करता है ये नहीं पता हर भाई चाहता है कि उसकी बहन ससुराल में खुशी-खुशी रहे और इसलिए जब उसके घर में लड़की आती है तो उसे लगता है कि उस लड़की को भी खुश रखना चाहिए मेरी प्यारी बहन से जिस प्यार को तुमने अलग कर दिया है वो प्यार अब तुम्हें कभी नहीं मिलेगा मेरी बहन की मुसीबत को ना सुल जाने वाली ये जाइदाद ये पैसा कुछ भी कुछ भी नहीं चाहिए मुझे जिस घर से मेरी बहन को निकाल दिया गया है अब उस घर में मैं एक पल भी एक पल भी नहीं रहूँगा याद रखना अगर मेरी बहन को कुछ भी वा ना तो मार डालूँगा बेटी नंदू मा पापा के पास चलते न मा हाँ मा बहुत भूक लगी है पापा के पास जाएंगे तो खाना मिलेगा बच्चों से हमें प्यार नहीं है तर तुम्हें किस लिए है ये क्या तुम्हारे बच्चे हैं आज के बाद अपने भाईया से मत मिलना और अपनी इस हालत के बारे में उन्हें मत बताना तुम्हें अपने भाईया की कसम है लक्षपी मा कुछ बोलो ना मा कुछ बोलो ना पापा के पास चलें क्या मा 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 हमें बहुत भूग भी लगी है ठीक है चलते हैं पर पापा तो बहुत दूर है यहां पास में नाना जी का घर है वहाँ जाएंगे ना तो तुम्हें पेट भर के खाना मिलेगा वहाँ पर कोई हमें मारेगा तो नहीं ना मा मारने वाला गाली देने वाला वहाँ कोई नहीं होगा बिटा तो पर चलते हैं ना मा चलो माँ ये घर नहीं है ये तो कुवा है को बीकल निचे ही नाना जी का घर है वहाँ जाएंगे ना हम पर कभी कोई मसिब्ट नहीं आएगी तो पहले में जाओंगी नैंनों फिरõ लों ये लारत कर जाओगे क्या हम सब साथ नहीं चेंगे माँ कर्टको क hall बुकscale कर्टको याख हुआ कर्टको कुछए क문ुकष बुकष बुकष र अ मेटी लिंग खुफ हुआ हुआ़ु ऑुब४ हुआ Winston कर दो कर दो कर दो झाल झाल कैसे क्यों उन्हारे सासा अन्या हुआ गॉा हूं और जाओ नहीं पैंदी तुम्हारां भीगवा गलतीघ्र है तो लक्षमी मुझस से बात करो East- नहीं चाटा जी कहीं नहीं जाएगी कहीं नहीं जीदिकूर छोड़ो के लक्ष्मी कहीं जा सकती है क्या नहीं लक्ष्मी उठो मैं अपनी आखे खोलो मैं लक्ष्मी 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 अच्छा जी मेरी लैटली पेटा अरे उठ्जा देखो तुम्हारा मामा आया है अपने मामा से बात करो मेरे बच्चों एह बेटी उठ्जा अरे उठ्जों तुम्हें पेट बरके खाना दूगो मेरे बच्चों उठ्जा पिटा कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो दुनिया में चाहे कहीं भी चली जाओ जड़म दिन पर मेरे भईया के पास ही आओंगी उनसे मेहंदी लगवाओंगी जिस दिन भईया से मेहंदी नहीं लगवा पाई या उन्हें राखी नहीं बान पाई तो वो मेरी जिन्दगी का आखनी दिन होगा लक्षमी अगर तुम जिन्दा रहोगी तो यह तुम्हारा यह भाई जिन्दा रहेगा मेरी बेन यह बात तुम भूल गई ना अ वेटा बेटा बीटा बाया बाया और ये क्या हो अचे जी करीजे टहाँ नहाँ कि ऐए लोग खचलिश क कि लुट खाफब लुटाएब से लुटेश खाफ़चे लुटारें गड़ जाएजे लुटारें झाल झाल इस दुनिया में हर कोई जनम लेता है और मौत के साथ सभी जुदा भी हो जाते हैं ये भाई बहन जनम के साथ एक दूसरे से मिले और मरने के बाद भी एक दूसरे से मिल गए झाल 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 झाल